Hello dear students, तो क्या हाल है आप सभी का। उम्मीद करते हैं कि आप सभी शानदार जानदार ज़बरदस्त होंगे, घरों पर एंजॉय कर रहे होंगे। और हमेशा की तरह आप सभी ने थंबनेल पर देख लिया होगा कि आज की वीडियो हमारी किस टॉपिक पर होने जा रही है। तो जो भी बच्चा वीडियो में लाइक जुड़ चुका है, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिए। और यदि अब तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। थंबनेल के अकॉर्डिंग मैं चैप्टर वाइज आप सभी को सॉल्यूशन प्रोवाइड करा रहा हूँ। दो हज़ार चौबीस में जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं, दो चैप्टरों का सॉल्यूशन मैं फ़िलहाल में करा चुका हूँ। आज ये तीसरी वीडियो है। उन दो वीडियोस की जो लिंक है मैं डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया हूँ, आप वहाँ पर जाकर पहले दूसरे चैप्टर में भी सॉल्यूशनों को देख सकते हैं। चलिए तीसरे चैप्टर को हम शुरू करते हैं बच्चों। तो जो भी बच्चा वीडियो पे जुड़ चुका है, सबसे पहले सभी बच्चों का चैनल पर स्वागत है। ये रहा हमारा तीसरा चैप्टर, रैखिक समीकरण x plus two y plus पाँच बराबर zero minus three x minus six y plus one बराबर जीरो के युग्म का हल होगा। अद्वितीय दो अपरिमित रूप से अनेक और उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो हम चेक करेंगे कि इन दोनों रैखिक समीकरणों में क्या स्थिति दिख रही है, प्रतिच्छेद है, संपाती है या समांतर है। उसी के अकॉर्डिंग हम सॉल्यूशन आपको बता पाएंगे। तो किस तरीके से सॉल्यूशन करना है तो आप लोग मेरे साथ देख लीजिए। रैखिक समीकरण x plus का टू वाई प्लस पाँच बराबर जीरो दे रहा है और दूसरा दे रहा है माइनस तीन x minus six y plus one बराबर जीरो। इस समीकरण की जो कंपैरिजन करेंगे a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो से कर देंगे और इस वाले समीकरण की तुलना कर देंगे a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो से कंपैरिजन कर देंगे। अब पहले समीकरण से अगर ए वन देखेंगे तो x का गुणांक वन हो जाएगा, बी वन वाई का गुणांक दो हो जाएगा और सी वन बराबर हमारा पाँच हो जाएगा और ए टू बराबर हमारा दूसरे समीकरण में माइनस तीन हो जाएगा और बी टू बराबर हमारा माइनस छः हो जाएगा और सी टू बराबर हमारा वन हो जाएगा। इसके बाद ए वन बटे ए टू अगर हम फाइंड करते हैं तो एक बटे माइनस का तीन हो जाएगा। बी वन बटे बी टू अगर फाइंड करते हैं तो दो बटे माइनस का छः सॉल्व करने के बाद ये भी माइनस का एक बटे तीन बच जाएगा और सी वन बटे हम सी टू देखते हैं तो पाँच बटे एक हो जाएगा। दोनों इक्वेशनों में आप नोटिस कर पा रहे होंगे कि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे b two does not equal c one बटे सी टू और ये ये इक्वेशन जो बनी हमारी ये समांतर वाली बन गई और समांतर में नो सॉल्यूशन यानी कि कोई भी हल नहीं होता, ठीक है, कोई भी सॉल्यूशन नहीं होता। तो उसके अकॉर्डिंग हम आपको बता दें उपर्युक्त में से अपरिमित रूप से अद्वितीय दो, तो उपर्युक्त में से कोई नहीं, कोई भी हल नहीं होगा। अद्वितीय मतलब केवल एक अद्वितीय हल का मतलब है कि प्रतिच्छेद वाली स्थिति, अपरिमित रूप से अनेक हल की स्थिति का मतलब है कि संपाती वाली स्थिति, और नो सॉल्यूशन यानी कि कोई भी हल नहीं, यानी कि समांतर वाली स्थिति। क्लियर आपको? चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन, किस तरीके से सॉल्व करना है इसको भी समझ लेते हैं। कह रहा है कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योगफल कितना दे रहा है, एक सौ सत्तावन। ठीक है, माना पहले वर्ग की भुजा बराबर x metre और दूसरा जो वर्ग है दूसरे वर्ग की भुजा मान लेते हैं y metre. कह रहा है कि क्षेत्रफलों का योग है एक सौ सत्तावन। ठीक है, क्षेत्रफलों का योग, क्षेत्रफलों का योग बराबर जो होगा वो एक सौ सत्तावन दे रहा है, यानी x का स्क्वायर प्लस y का स्क्वायर बराबर एक सौ सत्तावन। ठीक है, समीकरण पहला। इसके बाद परिमापों का योगफल अड़सठ, परिमापों का योग बराबर अड़सठ, यानी कि परिमाप कितना होता है चार गुणे भुजा, यानी four x plus four y बराबर अड़सठ। फोर कॉमन ले लिया जाए, x plus Y बराबर अड़सठ हो जाएगा। चार से भाग देंगे, चार एकम चार, चार सत्ते अट्ठाईस। ठीक है, तो x plus का y बराबर सत्रह, तो y बराबर हो जाएगा सत्रह माइनस का x, equation दो। अब क्या करना है, दोनों इक्वेशनों को सॉल्व कर लेना। ठीक है, तो समीकरण दो का मान एक में रखने पर क्या लिखेंगे, समीकरण दो का मान एक में रखने पर। ओके बच्चों, चलिए रख देते हैं। y की जगह सत्रह माइनस एक्स यानी एक्स स्क्वायर, y की जगह सत्रह माइनस एक्स की पावर दो बराबर एक सौ सत्तावन। ये a minus B का स्क्वायर यानी a का स्क्वायर b का square minus two a b, two a into b, ठीक है, x square x square two x square, सत्रह का स्क्वायर दो सौ नवासी हो जाएगा, माइनस सत्रह दूनी चौंतीस एक्स और एक सौ सत्तावन पक्षांतर होकर माइनस हो जाएगा। टू एक्स स्क्वायर माइनस चौंतीस एक्स प्लस माइनस अगर घटते हैं, नौ में से सात गया दो, पाँच में से आठ में से पाँच गया तीन, दो में से एक गया एक सौ बत्तीस। ठीक है, अब सभी में नोटिस करना दो कॉमन निकल सकता है, तो निकाल लीजिए। एक्स स्क्वायर माइनस का सत्रह एक्स छः और छः छाछठ हो जाएगा, दो जाएगा जीरो के तरफ समाप्त हो जाएगा। ठीक है, बराबर जीरो। अब क्या करते हैं, छाछठ के ऐसे गुणनखंड प्लस का चिन्ह जोड़ के कितना आ जाए सत्रह, तो ग्यारह छक्का छाछठ होगा, ग्यारह एक्स प्लस का छः एक्स प्लस छाछठ is equal zero. X square minus का ग्यारह एक्स माइनस का छः एक्स प्लस छाछठ बराबर जीरो। एक्स स्क्वायर माइनस का ग्यारह एक्स, चलिए फिलहाल में कॉमन जो निकल सकता है ले लेते हैं, दोनों में एक्स कॉमन आएगा एक्स माइनस ग्यारह, दोनों में छः कॉमन आएगा तो एक्स माइनस ग्यारह बराबर जीरो। एक्स माइनस का ग्यारह कॉमन आ जाएगा, बचेगा एक्स माइनस छः बराबर जीरो। ठीक है, अब एक्स माइनस ग्यारह is equal zero, x बराबर ग्यारह, एक्स माइनस छः बराबर जीरो, एक्स बराबर छः। ठीक है, अब अगर ध्यान से देखेंगे जब x बराबर ग्यारह, x बराबर ग्यारह तब y बराबर सत्रह माइनस ग्यारह बराबर छः, और b में जब x बराबर छः, दोनों पॉजिटिव है ना, तब y बराबर सत्रह माइनस छः बराबर ग्यारह। क्या लिखेंगे, अतः वर्ग की भुजाओं की माप ग्यारह मीटर तथा छः मीटर होगी। अब कंफर्मेशन सत्यापित कर दूं मैं, ग्यारह का स्क्वायर एक सौ इक्कीस, छः का स्क्वायर छत्तीस, सात पाँच, यही तो कह रहा था क्षेत्रफलों का योग एक सौ सत्तावन, सत्यापित हो गया एकदम क्लियर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
एक नाव की शांत जल में अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा है चाल। एक नाव की गति शांत जल में अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। वह चौबीस किलोमीटर प्रति किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाने में और चौबीस किलोमीटर धारा की दिशा जाने में, धारा की दिशा यानी कि अनुकूल डायरेक्शन और विरुद्ध मतलब प्रतिकूल डायरेक्शन, ठीक है। इस तरीके के सवालों को सॉल्व करने के लिए सबसे अच्छा कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, माना धारा की चाल, हर सवालों में ही धारा की चाल बराबर x kilometre प्रति घंटा एवं नाव की चाल y kilometre प्रति घंटा, ठीक है। अच्छा, ऐसे नहीं करते, ये धारा की नहीं, पहले नाव की लिखते हैं, ठीक है, नाव की, और यहाँ पर लिख लेते हैं धारा की। अब सही है। माना नाव की चाल बराबर x kilometre प्रति घंटा, किसमें, शांत जल में, और धारा की चाल कितनी होगी, y kilometre प्रति घंटा। तब लिखेंगे, तब धारा के अनुकूल चाल, अनुकूल चाल, अनुकूल में क्या होगी, दोनों जुड़ जाएंगे, धारा के प्रतिकूल चाल x minus का y kilometre प्रति घंटा। देखिए अब ये धारा अगर बह रही, ठीक है, इसी डायरेक्शन पे नाव की चाल है x और धारा की y, और धारा भी इसी डायरेक्शन पे, तो दोनों की चालें क्या हो जाएंगी, ऐड हो जाएंगी, यानी धारा की दिशा यानी प्रतिकूल डायरेक्शन। और वही चीज़ नाव इस दिशा में जा रही जिसकी चाल है x और धारा इस डायरेक्शन पे बह रही y, तो क्या होगा, विपरीत में x minus Y चाल हो जाएगी। धारा की दिशा में जाते हैं तो यानी कि चाल इम्प्रूव कर जाएगी, यानी कि इंक्रीज कर जाएगी, और विपरीत डायरेक्शन पे ऑब्वियसली घट जाएगी। तो वही किया मैंने, नाव की चाल x kilometre प्रति घंटा, धारा की चाल y kilometre प्रति घंटा, तब धारा के अनुकूल चाल x plus Y kilometre प्रति घंटा, धारा के प्रतिकूल चाल x minus Y kilometre प्रति घंटा। बात क्लियर बच्चों? धारा वाले सवालों में आपको ये कॉन्सेप्ट रट लेना है। इसके बाद जबकि जबकि नोटिस करना, जबकि यहाँ पर कह रहा है कि नाव की गति शांत जल में अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा, जबकि x बराबर अट्ठारह किलोमीटर प्रति घंटा दिया है, ठीक है। पहली कंडीशन चौबीस किलोमीटर धारा, बोले ना चौबीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाने में, चौबीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाने में लगा समय बराबर फॉर्मूला होगा दूरी बटे चाल, यानी चौबीस बटे विरुद्ध यानी कि x minus Y ये घंटा हो जाएगा। ठीक है, बी नंबर चौबीस किलोमीटर धारा की दिशा में जाने में लगा समय बराबर दूरी बटे चाल यानी चौबीस धारा की दिशा में जाने में, दिशा मतलब चाल अनुकूल की बात कर रहे हैं। ठीक है, अनुकूल मतलब उसी दिशा में और प्रतिकूल मतलब विरुद्ध दिशा में। ठीक है, तो ये दोनों स्थिति में समय निकला है। अब क्या क्या आ रहा है क्वेश्चन में, चौबीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाने में और चौबीस किलोमीटर धारा की दिशा जाने में एक घंटा अधिक समय लेती है। यार एक बात बताओ, एक ये दिख रहा आपको और एक समय ये दिख रहा, धारा की दिशा में जाएगी यानी जल्दी पहुंच जाएगी और धारा की विपरीत दिशा में जाएगी यानी कि समय ज़्यादा लगेगा, यानी कि ये क्या हो गया ज़्यादा और ये समय क्या हो गया कम। ऑब्वियसली स्लो स्लो जाएंगे ज़्यादा समय लगेगा, स्पीड से जाएंगे धारा की दिशा मतलब और स्पीड बढ़ जाना यानी कम समय, ज़्यादा में से कम घटाएंगे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। क्वेश्चन के अकॉर्डिंग धारा की विपरीत दिशा में जो समय लगा चौबीस बटे एक्स माइनस वाई में से धारा की दिशा में जाने वाला समय घटा देंगे, क्योंकि ये एक ज़्यादा समय है, धारा की विपरीत दिशा में समय ज़्यादा लगेगा, उसी दिशा में समय कम लगेगा। और ये जो डिफरेंस है ना कम ज़्यादा का, वही बोल रहा है कि एक घंटा अधिक समय लेती है। ठीक है, तो चौबीस बटे एक्स कितना दे रहा अट्ठारह माइनस वाई, चौबीस बटे अट्ठारह प्लस का वाई बराबर एक, और चौबीस कॉमन ले लिया जाए बचेगा अट्ठारह माइनस वाई और अट्ठारह प्लस वाई हरों का लासा, अट्ठारह प्लस वाई इस तरफ गया माइनस अठारह माइनस वाई इस तरफ चला जाएगा, ठीक है, बराबर में एक, तो अट्ठारह प्लस वाई माइनस का गुणा माइनस अट्ठारह माइनस माइनस प्लस, अब एक बार प्लस में एक बार माइनस में, तो ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर, चौबीस पक्षांतर हो जाएगा तो एक बटे चौबीस। तो देखिए अठारह से अठारह कट गया, टू वाई, अठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस माइनस वाई स्क्वायर बराबर एक बटे चौबीस, कैंची गुणा कर दीजिए, ठीक है, अड़तालीस वाई हो जाएगा और इनका गुणा होगा तीन सौ चौबीस माइनस का वाई स्क्वायर, वाई स्क्वायर इस तरफ आएगा प्लस का अड़तालीस वाई तो लिखा है, तीन सौ चौबीस इस तरफ आएगा तो माइनस का। अब तीन सौ चौबीस के ऐसे गुणनखंड करने हैं कि माइनस का चिन्ह घटा के हमारा अड़तालीस आ जाए। तो हमें क्या करना है, हम्म, हम्म, जोड़ने पर जीरो आठ चौको बत्तीस, सॉल्व करना पड़ेगा इसको ना, गुणनखंड चेक करना पड़ेंगे। तीन सौ चौबीस के कितने बन गए, दो से भाग देंगे एक सौ बासठ, दो से भाग देंगे इक्यासी, तीन दूनी छः, तीन सात इक्कीस, तीन तिरका नौ, तीन एकम तीन, ठीक है। अब कितना हो जाएगा, सत्ताईस दूनी चौवन, सत्ताईस दूनी चौवन माइनस छः, हाँ अड़तालीस हो जाएगा। तो कितना हो जाएगा, वाई स्क्वायर माइनस करना ना, चौवन y minus six y minus तीन सौ चौबीस बराबर जीरो, वाई स्क्वायर प्लस का चौवन वाई प्लस का चिन्ह है, कोई भी परिवर्तन नहीं होगा, बराबर जीरो। वाई कॉमन ले लिया जाए, वाई प्लस का चौवन माइनस का छः कॉमन ले लिया जाए, वाई प्लस का चौवन बराबर जीरो, और वाई प्लस का चौवन कॉमन लेने के बाद y minus का छः बचेगा बराबर जीरो, तो y plus का चौवन बराबर जीरो, तो y बराबर माइनस का चौवन, और y minus छः बराबर जीरो, तो y बराबर छः, और आंसर यही हो जाएगा y बराबर छः किलोमीटर प्रति घंटा। यही धारा की चाल हो जाएगी। और एक टिप्स के तौर पे बात बताऊं मैं आपको, जब भी आंसर प्राप्त होगा ना, जो धारा की चाल होगी वो हमेशा नाव की चाल से कम ही होगी, याद रखना इस चीज़ को। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
चलिए, समीकरणों के एक युग्म दिया हुआ है, ठीक है, समीकरणों का युग्म दिया हुआ है, इसका सॉल्यूशन करते हैं। बात क्लियर। कह रहा है रैखिक समीकरणों का युग्म दिया हुआ है कि हलों की संख्या होगी। भाई सीधी सी बात है, x minus Y बराबर आठ, x minus Y आठ इस तरफ आएगा, समीकरण पहला, इसकी किससे तुलना कर देंगे, a one x plus b one y plus c one बराबर जीरो। ए वन बराबर एक, बी वन बराबर माइनस एक और सी वन बराबर माइनस का आठ। इसके बाद दे रहा है तीन एक्स माइनस थ्री वाई बराबर सोलह, तो तीन एक्स माइनस थ्री वाई सोलह इस तरफ आएगा तो माइनस का बराबर जीरो। समीकरण दूसरा, इसकी तुलना किससे करते हैं, a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो। अब ए टू बराबर कितना हो जाएगा तीन, बी टू बराबर माइनस का तीन और सी टू बराबर माइनस का सोलह। आप चेक करते हैं ना, ए वन बटे ए टू बराबर एक बटे तीन, बी वन बटे बी टू बराबर माइनस एक बटे माइनस तीन यानी एक बटे तीन, और सी वन बटे सी टू बराबर माइनस आठ बटे माइनस सोलह एक बटे दो। ये दोनों आपस में क्या है, बराबर है। तो क्या निकला, चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे b two does not equal c one बटे सी टू। कौन सी स्थिति है, स्थिति है समांतर। और समांतर में क्या निकलता है, कोई भी हल नहीं। समांतर में क्या निकलता है, कोई भी हल नहीं, ठीक है। ऑब्जेक्टिव है पेपर में, जितना जल्दी कर सको थोड़ा ना आपको एक का दो मार्क्स मिल जाएगा, आपको तो आंसर करेक्ट वर्ड टिक करना है, ठीक है, इसलिए मैं डायरेक्ट कर देता हूँ इन सवालों को। आगे चलते हैं, रैखिक समीकरणों के युग्म का सॉल्यूशन करना, ये बहुत आता है एग्जाम में। क्या लिखा हुआ है, zero point two x zero point three y one point three. देखिए दो एक्स बटे दस, दशमलव के बाद एक अंक है ना, तीन वाई बटे दस और तेरह बटे दस, बटे में से दस कॉमन निकाल लो तो टू एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर तेरह बटे दस। एग्जाम पे ऐसा तो कहता नहीं है कि किस विधि से करना। हाँ, अगर स्पेशल विधि आपसे बोल दे तो आपको फिर वही विधि लगाना। ऐसा कहीं कुछ है लिखा ही नहीं है किस विधि से करना, कि प्रतिस्थापन विलोपन किस विधि से करना है, ऐसा कुछ लिखा ही नहीं है, ठीक है। थ्री वाई ठीक, इसके बाद दूसरा दे रहा है point four x minus point five y minus zero point seven. ठीक है, तो चार एक्स बटे दस हो जाएगा, पाँच वाई बटे दस हो जाएगा, माइनस सात बटे दस हो जाएगा। बटे में से दस कॉमन निकालने के बाद फोर एक्स माइनस पाँच वाई बराबर माइनस सात बटे दस, दस से दस कट गया, फोर एक्स माइनस पाँच वाई बराबर माइनस सात। अब क्या करते हैं, इधर पर इधर पे पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, इधर पे तीन से मल्टीप्लाई, और y वाले पार्ट को हम क्या कर लेते हैं, बराबर कर लेते हैं। पाँच से जैसे ही गुणा करेंगे दस एक्स पाँच तीन पंद्रह वाई बराबर तेरह पना पैंसठ, समीकरण तीसरा। ठीक है, और तीन से गुणा करेंगे बारह एक्स पाँच तीन पंद्रह वाई सात तीन इक्कीस, समीकरण चौथा। अब जब दोनों को जोड़ देंगे, दोनों कट रहे हैं ना, ये बाईस एक्स हो जाएगा, पाँच में से एक गया तो चार, छः में से दो जाएगा चार, वो भी प्लस का ना। इसके बाद क्या करते हैं, बाईस से भाग दे देते हैं, x बराबर दो आ जाएगा, और x का मान किसी भी इक्वेशन पर रख दो, दो दूनी चार हो जाएगा, थ्री वाई बराबर तेरह, चार प्लस थ्री वाई बराबर तेरह, चार पक्षांतर कर दीजिए तो तेरह माइनस चार हो जाएगा, तेरह में से चार गया नौ, तीन तिरका नौ, वाई बराबर तीन। बस ये सॉल्यूशन हो जाएगा, x बराबर दो वाई बराबर तीन, एकदम सिंपल। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, समीकरणों के युग्म को इसको भी सॉल्व करना है। ठीक है, इसका किस तरीके से सॉल्यूशन करेंगे, थ्री एक्स माइनस पाँच वाई माइनस चार बराबर जीरो, तो तीन एक्स माइनस पाँच वाई चार पक्षांतर समीकरण पहला। दूसरा लिखा है नौ एक्स माइन बराबर टू वाई प्लस का सात, तो नौ एक्स माइनस टू वाई बराबर सात। अब इसमें क्या करना है, इसमें भी कुछ ऐसा स्पेशल तो लिखा नहीं है किस मेथड से करना, तो ज़्यादातर मैं जो प्रेफर करता हूँ वो विलोपन विधि ज़्यादा प्रेफर करता हूँ बच्चों को। क्या करते हैं, यहाँ पर दो सौ गुणा कर दीजिए, यहाँ पर पाँच से दो सौ गुणा करेंगे तो सिक्स एक्स दस वाई और आठ, समीकरण तीसरा। पाँच से गुणा करेंगे नौ पना पैंतालीस, पाँच दूनी दस, सात पना पैंतीस। ठीक है, अब इनको जब घटाएंगे तो प्लस हो जाएगा, माइनस प्लस कट गया, पैंतालीस में से छः जाएगा तो माइनस उनतालीस एक्स हो जाएगा, और पैंतीस में से जैसे ही आठ जाएगा तो सत्ताईस हो जाएगा, वो भी माइनस का, ठीक है। माइनस उनतालीस इस तरफ आ जाएगा, एक्स बराबर माइनस का सत्ताईस बटे माइनस उनतालीस, तीन नाम सत्ताईस, तीन चौको बारह, तीन नाम सत्ताईस, तीन का तीन, तीन तिरका नौ, तो एक्स बराबर नौ बटे तेरह। और x का मान किसी भी इक्वेशन पे रख दो, इस सर पे रख देते हैं, चाहे इसमें रख देते हैं, तीन गुणे नौ बटे तेरह माइनस पाँच वाई बराबर चार, नौ तिया सत्ताईस बटे तेरह और चार इस तरफ आ जाएगा, पाँच वाई उस तरफ जाएगा, और ये तेरह सत्ताईस, तेरह चौका बावन, और बारह में से सात गया बचा पाँच, है ना, बारह में सात गया बचा पाँच, और चार में से दो गया बचा दो, अभी माइनस का बटे तेरह बराबर पाँच वाई, पाँच से भाग दे देंगे, माइनस पाँच बटे तेरह बराबर वाई, या वाई बराबर माइनस पाँच बटे तेरह। और इनका आप सत्यापन भी कर सकते हैं, ठीक है। जैसे इसमें रख के देखो, तीन एक्स की जगह नौ बटे तेरह, ये माइनस पाँच बटे तेरह बराबर में चार निकल आए तो सही है, पच्चीस बटे तेरह, बावन बटे तेरह हो जाएगा, बिल्कुल सही है। मतलब जो आंसर निकाले हमने बिल्कुल करेक्ट है। इस तरीके के सवालों को आप सत्यापित जरूर करना है एग्जाम पे, क्योंकि बेटा आप इतनी मेहनत से करेंगे तो कहीं पर भी कोई चांस मत देना कि नंबर कट जाए, ठीक है। बात क्लियर। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये आगे दो अंकों की संख्या वाले बहुत आते हैं पेपर में, बहुत क्वेश्चन आते हैं पेपर में, ठीक है। ये क्वेश्चन मतलब इतने इंपॉर्टेंट है कि हम आपको बता नहीं सकते कि कितने आते हैं। दो अंकों की संख्या, देखिए दो अंकों की संख्या वाले में आपको एक मेथड याद रख लेना। क्या याद रख लेना, माना दहाई का अंक बराबर x एवं इकाई का अंक बराबर। अब कुछ के दिमाग में सर x पहले दहाई के अंक को क्यों मान लिया। अब देखिए सपोज करो संख्या पच्चीस है, तो ये क्या है इकाई का अंक, ये क्या है दहाई का अंक। पहले कौन आया दहाई, तो दहाई का अंक x मान लिया, इकाई का y मान लिया, ठीक है। इस तरीके से आपको चीज़ें ध्यान पर रखनी है। अब इसके आगे तब संख्या क्या हो जाएगी, तब संख्या एक्चुअल जो होती है वो होती है दस गुणे दहाई का अंक, दहाई में दस ही तो आता है, प्लस इकाई का अंक, इस हिसाब से जो संख्या बन जाएगी दस एक्स प्लस का वाई बन जाएगी। ये मेथड आपको दो अंकों की संख्या में रट लेना है। ये आपने रट लिए, किसी भी तरीके से क्वेश्चन घुमा के आ जाए आपसे बन जाएगा। दो अंकों की एक संख्या एवं उसके अंकों को उलटने पर बनी संख्या का योगफल छाछठ है। देखिए दो अंकों की अगर संख्या है, ठीक है, दो अंकों की संख्या, पहले नंबर दो अंकों की जो संख्या है दस एक्स प्लस का वाई, और उसके अंकों को उलटने पर, उलटने का मतलब इकाई का अंक दहाई की जगह, दहाई का अंक इकाई की जगह पे, यानी कि अंक संख्या के अंक उलटने पर क्या बन जाएगी दस वाई और प्लस का एक्स। ये रही मूल संख्या और संख्या के अंकों को उलटने पर बनी यह संख्या, इन दोनों का जो योग है वो है छाछठ। ठीक है, तो दस एक्स और एक एक्स हो जाएगा ग्यारह एक्स, वाई और दस वाई हो जाएगा ग्यारह वाई बराबर छाछठ। ग्यारह कॉमन लेने के बाद एक्स प्लस वाई बराबर छाछठ, ग्यारह छक्का छाछठ, एक्स प्लस वाई बराबर छः। बात क्लियर। इसके बाद आगे क्वेश्चन में कह रहा है यदि अंकों का अंतर, अब अंकों का अंतर में हमें ये कंफर्म नहीं है कि x बड़ा कि y बड़ा। बात क्लियर समझ रहे हैं ना आप। अंकों का अंतर केवल दो कह दिया, यानी कि x minus Y बराबर दो। जब ऐसा कंफ्यूजन पैदा हो ना कि x बड़ा था कि y बड़ा था, जो भी आंसर निकलेगा उसका दूसरा आंसर एक और निकाल देंगे। वो कैसे मैं आपको बताता हूँ। समीकरण एक व दो को जोड़ने पर क्या करते हैं, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, और जब दोनों को जोड़ेंगे तो x plus Y बराबर छः दे रहा और x minus Y बराबर दो दे रहा। जब दोनों को जोड़ेंगे ये कट के टू एक्स, ये हो जाएगा आठ, दो से भाग देंगे x बराबर चार। x का मान अगर समीकरण एक पर रख दिया जाए तो y बराबर छः माइनस चार, तो y बराबर कितना हो जाएगा दो। तो संख्या क्या हो जाएगी दस एक्स प्लस का y, दस गुणे चार प्लस का दो हो जाएगा बयालीस। अंकों का योग कितना छः, अंक और अंक के अंकों को पलटने पर, अंक पलटने के बाद ये बन जाएगा योग छाछठ, ये भी सही है। दोनों का अंतर कितना दो। लेकिन यहाँ पर एक कंफ्यूजन था कि x बड़ी कि y बड़ी, क्योंकि ये जो अंतर x minus Y बराबर दो लिखा है, ये शर्त वो है जब x बड़ा, और अगर y minus x लिखते हैं तब आंसर चेंज हो जाता। तो इसमें संख्या जो आ जाएंगी संख्या जो आ जाएगी बयालीस या चौबीस। इन्हीं के अंकों को उलट पलट कर देते हैं, ठीक है। इस तरीके, केवल इस तरीके के कंफ्यूजन वाले सवालों में चार दो लिखा, दो चार कर दीजिए। केवल इस तरीके का अगर सवाल आए तो आंसर डबल निकलते हैं, बाकी सब में आंसर डबल नहीं निकलते, ठीक है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये लिखा हुआ है, अब इसको किस तरीके से करेंगे इसको भी देख लीजिए। समीकरण दिए हैं two x plus a y बराबर एक, two x plus a y minus one बराबर जीरो। अगर तुलना करेंगे तो ए वन बराबर दो, बी वन बराबर ए और सी वन बराबर माइनस एक। और दूसरा क्या दे रहा है, तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर सात, तो तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर वो सात इस तरफ ले जाएंगे, माइनस का हो जाएगा। इसमें कंपैरिजन करते हैं, ए टू बराबर तीन, बी टू बराबर माइनस पाँच। अब आप सोच रहे होंगे सर इतना फुर्ती में क्यों कर देते हैं, भाई ऑब्जेक्टिव है, थोड़ा सा ऑब्जेक्टिव को जल्दी करना भी सीखिए। अब कह रहा है कि ए का मान जब कोई भी हल नहीं होगा, इनका कोई भी हल नहीं होगा तो ये निकलता है ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर does not equal C one बटे सी टू। लेकिन ये दोनों तो बराबर कर ही सकते हैं ना। ए वन कितना है दो बटे तीन, कितना हो गया दो बटे तीन, बी वन ए बटे माइनस पाँच, माइनस पाँच इस तरफ जाएगा तो माइनस का दस बटे तीन बच जाएगा, ए बराबर माइनस का दस बटे तीन, ये हो जाएगा option C correct answer. Objective को थोड़ा जल्दी करना सीखिए, क्योंकि कौन सॉल्यूशन करना पड़ता है उसको तो सीधा ऑप्शन ओ एम आर पे फिल करना पड़ता है आपको, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा अगला क्वेश्चन जो कह रहा है वो कह रहा है दो संख्याओं का अंतर छब्बीस, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। देखिए माना बड़ी संख्या x छोटी संख्या बराबर y, और दो संख्याओं का अंतर दो संख्याओं का अंतर छब्बीस, एक संख्या दूसरी संख्या की तीन गुनी है। बड़ी संख्या जो हो जाएगी दूसरी की तीन गुनी हो जाएगी, ठीक है। अब समीकरण एक व दो से x की जगह थ्री वाई, टू वाई बराबर छब्बीस, दो से भाग देंगे y बराबर तेरह, ठीक है, y का मान इसमें रख देंगे, x बराबर थ्री वाई, x बराबर थ्री, y की जगह तेरह, x बराबर तेरह तीन उनतालीस, तो ये हो गई ना संख्या, एक तेरह दूसरी उनतालीस, तो कह रहा है एक दूसरी की तीन गुनी, तो संख्याएं ज्ञात कीजिए। बस यही हो गया यार, अंतर जो कह रहा था वो छब्बीस कह रहा था, एक दूसरी की तीन गुनी, x बड़ी थी और y छोटी थी, तो x y का तीन गुना हो जाएगी। अब x का मान इसमें रख दिया हमने, थोड़ा सा फास्ट कर दिया, ठीक है। अगला क्वेश्चन, बाकी किसी को समझ में ना आए तो आप एक नहीं दो नहीं तीन बार जितने बार भी देखना चाहते हैं इजीली देख सकते हैं। कह रहा समीकरण निकाय दिए गए तो y का मान होगा, देखिए x बटे a बराबर y बटे b, ठीक है। तो क्या करेंगे, x बराबर कितना हो जाएगा, a इस तरफ जाएगा, a बटे b y, ये देखिए इसको इस तरफ लेगा ना, a बटे b x बराबर, समीकरण पहला इक्वेशन क्या दे रहा है, a x plus b y बराबर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर। देखिए यार ए एक्स की जगह ए बटे बी वाई, बी वाई बराबर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, हरों का लासा बी, तो ए स्क्वायर वाई, बी का यहाँ पर गुणा हो जाएगा तो b square y, a square plus का बी स्क्वायर, दोनों में वाई कॉमन ले लिया जाए, ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर बटे बी बराबर ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर, ये कट जाएगा, वाई बराबर बी, वाई बराबर क्या आ जाएगा, बी आ जाएगा, ठीक है। बात क्लियर, y की जगह पे कितना आ जाएगा, बी आ जाएगा। Is that clear. इसमें सत्यापित भी कर लेते हैं रख के क्या आपस में दोनों बराबर हो रहा है, x की जगह पे ए बटे बी वाई बटे ए, वाई की जगह बी बटे बी, ठीक है, वाई की जगह बी निकला है बटे ए, देखो बी से बी कट गया, ए से ए कट गया, बी से बी, एक बराबर एक, तो कन्फर्म वाई बराबर बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। बात क्लियर सही बच्चों को। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। रैखिक समीकरण के अनेक हल होंगे, दिखाइए, ठीक है, दिखा देते हैं भाई। अनेक हल का मतलब क्या, संपाती ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, तो तीन एक्स माइनस वाई बराबर दो, तीन एक्स माइनस वाई माइनस दो बराबर जीरो। इसकी अगर कंपैरिजन करें a x a one x b one y c one बराबर जीरो से, तो यहाँ पर जो निकलेगा ए वन बराबर तीन, बी वन बराबर माइनस एक, सी वन बराबर माइनस का दो, ठीक है। दूसरा समीकरण है nine x minus three y बराबर छः, nine x minus three y minus छः बराबर जीरो। इसकी कंपैरिजन करते हैं तो a two x plus b two y plus c two बराबर जीरो से। ठीक है, अब ए टू कितना हो जाएगा, ए टू बराबर नौ, बी टू बराबर माइनस थ्री और सी टू बराबर माइनस छः। अब चेक कर लेते हैं, ए वन बटे ए टू कितना निकलेगा, तीन बटे नौ, एक बटे तीन, बी वन बटे बी टू माइनस एक बटे माइनस तीन, ये भी एक बटे तीन, और सी वन बटे सी टू बराबर जो निकलेगा माइनस दो बटे माइनस छः, ये भी एक बटे तीन। चूँकि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू, ये स्थिति क्या हो गई, संपाती। और संपाती में क्या निकलते हैं, अनेक हल। तो क्या लिखेंगे, अतः समीकरणों के अनेक हल होंगे। और यही तो सिद्ध करना था, हो गया सिद्ध। देखिए चार नंबर का है, देखिए चार नंबर का मतलब इतने सारे नंबरों पे दिया। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। एक ये आ गया क्वेश्चन, दो अंकों की संख्याओं वाले क्वेश्चन बहुत है इसमें। ठीक है, तो इसको भी पढ़ लीजिए आप लोग सभी लोग फटाफट से कि क्या दिया हुआ है। ठीक है, फटाफट से पढ़ लीजिए। तो दो अंकों से बनी संख्या के अंकों का योग नौ है, तो इसमें क्या करते हैं, माना दहाई का अंक बराबर x, इकाई का अंक बराबर y, तब संख्या बराबर दस एक्स प्लस का y हो जाएगी, जो मैंने आपको पहले भी समझाया। अब क्वेश्चन पे कह रहा है कि दो अंकों से बनी किसी संख्या के अंकों का योग नौ है, तो ए नंबर में अंकों का योग, अंकों का योग बराबर नौ, यानी कि x plus Y बराबर नौ। और कह रहा है यदि संख्या के अंकों को उलट दिया जाए तो नई संख्या मूल संख्या से सत्ताईस अधिक हो जाती है। यानी कि अगर अंकों को उलट दिया जाए, यानी दस एक्स प्लस वाई को दस वाई प्लस एक्स लिख दिया जाए, यदि संख्या के अंकों को उलट दिया जाए, ठीक है, तो जो नई संख्या है मूल संख्या से, मूल संख्या दस एक्स प्लस वाई है, ये रही नई संख्या, मूल संख्या दस एक्स प्लस वाई से सत्ताईस अधिक हो जाती है। कितना? सत्ताईस अधिक। दस वाई प्लस एक्स माइनस दस एक्स माइनस वाई बराबर सत्ताईस। दस वाई में से एक वाई गया नौ वाई, दस एक्स में से एक एक्स गया नौ एक्स, नौ कॉमन ले लिया जाए, वाई माइनस एक्स बराबर सत्ताईस, नौ तीन सत्ताईस, वाई माइनस एक्स बराबर तीन। अब एक व दो को जोड़ने पर equation one plus equation second. आप ये ना सोचना कि इतना शॉर्ट लिख रहा है आप भी एग्जाम में करें, आप थोड़ा सा सही तरीके से लिखना। इक्वेशन फर्स्ट सेकंड को जोड़ते हैं, x plus Y बराबर नौ और y minus x बराबर तीन। मैं क्या है ना कि वीडियो ज़्यादा लॉन्ग बनाना नहीं चाहता, ठीक है, तो टू वाई बराबर बारह, दो से भाग दे देंगे छः, और y की जगह छः रखते हैं तो x plus छः बराबर नौ, नौ माइनस छः एक्स बराबर तीन। तो संख्या कितनी हो जाएगी, दस एक्स प्लस का y, यानी दस गुणे तीन प्लस का छः यानी छत्तीस। यार अब ये हो जाएगा, इसमें डबल आंसर नहीं लिखेंगे, इस पर कोई ऐसा डाउट ही नहीं है कि कौन संख्या बड़ी कौन छोटी, ठीक है। बात क्लियर आप सभी को। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये आ गया क्वेश्चन, इसको पढ़ लीजिए। उम्मीद है कि सबको समझ में आ रहा होगा बढ़िया से, है ना, बढ़िया से समझ में आ रहा होगा सभी को। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, तो अगले क्वेश्चन को भी समझते हैं कि क्या है, ठीक है। कह रहा है यदि चार कुर्सियों और सात मेजों का मूल्य तीन सौ साठ माना एक कुर्सी का मूल्य बराबर एक्स रुपये, एक मेज का मूल्य बराबर वाई रुपये। अब देखते हैं चार कुर्सी सात मेजों, चार कुर्सी यानी चार एक्स, सात मेजों यानी सात वाई का मूल्य तीन सौ साठ रुपये। सेकंड कंडीशन पे क्या कह रहा है कि छः कुर्सी और दस मेजों का जो मूल्य है वो पाँच सौ बीस है। इसको थोड़ा सा सॉल्व कर सकते हैं जब हम दो कॉमन निकाल लें तो तीन एक्स और पाँच वाई बराबर पाँच सौ बीस, दो से भाग दे देंगे, तीन एक्स प्लस का पाँच वाई बराबर दो सौ साठ।
बात क्लियर? ठीक है, बात क्लियर यहाँ तक। अब क्या करते हैं, इनको सॉल्व करने के लिए हम x को इक्वल करते हैं। किसको इक्वल करते हैं? X को इक्वल करते हैं। तो यहाँ पर तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, यहाँ पर चार से, ठीक है। बारह एक्स तीन चौको बारह एक्स प्लस सात तीन इक्कीस वाई बराबर जीरो, छः त्रिक अठारह की आठ, हासिल लगी एक, तीन तिरका नौ, एक दस, इक्वेशन थर्ड। और चार से गुणा कर देंगे, बारह एक्स बीस वाई बराबर जीरो, छः चौको चौबीस की चार, हासिल लगी दो, चार दूनी आठ, दो दस। अब इनको क्या करते हैं, माइनस कर देते हैं। जैसे ही माइनस किया जाएगा ये कट जाएगा, ये y बचेगा, ये जीरो और चार, ये चालीस रुपये निकला है y का मान। और जब y का मान यहाँ रखेंगे, चार एक्स सात वाई की जगह पे चालीस बराबर तीन सौ साठ, ठीक है। सात चौको अट्ठाईस यानी दो सौ अस्सी बराबर तीन सौ साठ। चार एक्स बराबर तीन सौ साठ माइनस दो सौ अस्सी कितना बचेगा, जीरो ये आठ, चार दूनी आठ, एक्स बराबर बीस, ये आ जाएंगे मूल। ठीक है, सत्यापित भी कर लेना आप। कैसे, उसने बोला था कि चार कुर्सी यानी चार दूनी आठ और सात मेज, सात चौको अट्ठाईस हो गया तीन सौ साठ रुपये। सत्यापित भी हो गया, आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा। ठीक है, अगला कह रहा है दो अंकों की संख्या के अंकों का योग नौ है, इस संख्या का नौ गुना, संख्या के अंकों को उलट पलटने से बनी संख्या का दो गुना है। ठीक है, सेम प्रोसेस पहले जैसे सवालों की तरह माना दहाई का अंक बराबर x, इकाई का अंक बराबर y, संख्या बराबर दस एक्स प्लस का y। ये कॉन्सेप्ट तो लगाना ही लगाना आपको। अंक, दो अंकों की एक संख्या के अंकों का योग। अब अंकों का योग कितना कह रहा, अंकों का योग बराबर नौ, यानी x plus Y बराबर नौ। इसके बाद इस संख्या का दो नौ गुना, सेकंड कंडीशन, फर्स्ट कंडीशन, और अब हम लगाते हैं सेकंड कंडीशन।
सेकंड कंडीशन पे कह रहा है इस संख्या का नौ गुना, यानी नौ गुना दस एक्स प्लस वाई का, संख्या के अंकों को पलटने से बनी संख्या का दो गुना, दो गुना है किसका, अंकों को पलटने से, दस एक्स प्लस वाई के कितना हो जाएगा, दस वाई प्लस का एक्स, यहाँ पर गुणा करेंगे नब्बे एक्स प्लस का नौ वाई, बीस वाई प्लस का दो एक्स, नब्बे एक्स इस तरफ आएगा दो एक्स, बीस वाई माइनस का नौ वाई, नब्बे में से दो क्या अट्ठासी एक्स और ये ग्यारह वाई, ग्यारह आठ अट्ठासी, आठ एक्स बराबर वाई, तो वाई बराबर आठ एक्स। इक्वेशन सेकंड, वाई का मान यहाँ पर रखते हैं, ठीक है, वाई की जगह पे आठ एक्स रखते हैं बराबर नौ, नौ एक्स बराबर नौ, एक्स बराबर एक, तो y बराबर कितना हो जाएगा आठ गुणे एक, तो संख्या क्या हो जाएगी, संख्या हो जाएगी दस एक्स प्लस का y, x की जगह पे वन, y की जगह आठ, यानी अट्ठारह, ये हो जाएगा आंसर। ठीक है, बात क्लियर सभी को, I hope कि क्लियर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन को देखते हैं किस तरीके से करना है। तो अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। ये रहा, समीकरणों को हल करना है। क्या करना है, इनको हल करना है। तो सिंपल है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है इसमें। कितना लिखा हुआ है, तीन बटे दो एक्स माइनस पाँच बटे तीन वाई बराबर माइनस का दो, हरों का लासा सिक्स, ठीक है, हरों का लासा सिक्स, तीन तिरका नौ एक्स, पाँच दूनी दस, वाई बराबर माइनस दो, नौ एक्स माइनस दस वाई बराबर माइनस का बारह। इक्वेशन फर्स्ट, एक्स बटे तीन वाई बटे दो बराबर तेरह बटे छः, हरों का लास अच्छा है, टू एक्स ये थ्री वाई बराबर तेरह बटे छः, तो दो एक्स प्लस का थ्री वाई बराबर तेरह। दोनों इक्वेशनों को अब क्या करते हैं, हल कर लेते हैं। हल करने के लिए हम क्या करते हैं, इस इक्वेशन में हम तीन से गुणा करते हैं, इसमें दस से गुणा करते हैं। ठीक है, गुणांक बराबर कर रहे हैं। जब यहाँ पर तीन का गुणा कर देंगे सत्ताईस एक्स हो जाएगा, ये तीस वाई हो जाएगा और बारह तीन छत्तीस हो जाएगा समीकरण तीसरा। और यहाँ पर दस से गुणा कर देंगे तो बीस एक्स हो जाएगा, तीस वाई हो जाएगा और ये एक सौ तीस हो जाएगा, दस से जैसे गुणा किया जाएगा ये कट जाएगा, ये सात एक्स बचेगा, तो तीस जाएगा तो सौ, छः जाएगा तो चौरानवे, ऐसे ही बचेगा। सॉरी ये कितना हो जाएगा, नौ माइनस का दस बाई छः दूनी बारह, ठीक है। ये भी देख लें, छः टू एक्स प्लस का थ्री वाई, ठीक है, छः से छः कट गया, ये भी क्लियर है। तीन सौ गुणा करेंगे सत्ताईस तीस बारह तीस छत्तीस, सही है। और दस से गुणा करेंगे बीस तीस और एक सौ तीस, ठीक है। तो एक सौ तीस में से अगर छत्तीस जाएगा, दस में छः जाएगा चार, है ना, और बारह में से तीन गया नौ, चौरानवे ही बचेगा, ठीक है। एक्स बराबर चौरानवे बटे सात, ठीक है, ऐसे ही हो जाएगा। यहाँ पर कुछ कटेगा क्या, सात एकम सात तो आ, नहीं यार, ये तो जुड़ जाएगा, ये जुड़ जाएंगे, ये सैंतालीस एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब सैंतालीस से दो बार जैसे ही भाग दिया जाएगा x बराबर दो हो जाएगा, और x का मान यहाँ पर रखते हैं नौ गुणे दो माइनस का दस वाई बराबर बारह, दस वाई बराबर अट्ठारह इस तरफ आएगा तो माइनस का माइनस का बारह, माइनस का दस वाई बराबर माइनस का तीस, वाई बराबर तीन और x बराबर दो, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है बच्चों, बात क्लियर आपको। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब संपाती हो तो p का मान ज्ञात करना। अब ऐसे यहाँ पर देखिए ना, सीधा सीधा कर दीजिए, ए वन बराबर तीन, बी वन बराबर माइनस एक और सी वन बराबर आठ, और दूसरी इक्वेशन में ए टू बराबर छः, बी टू बराबर माइनस का पी और सी टू बराबर सोलह, इस तरफ लेके आएंगे ना तो माइनस का सोलह। अब कह रहा संपाती रेखाएं निरूपित करती हैं तो पी का मान, हाँ यार संपाती में क्या होता है, ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे बी टू बराबर सी वन बटे सी टू। अब ए वन कितना तीन बटे छः, बी वन कितना माइनस एक बटे माइनस पी, एक बटे दो बराबर एक बटे पी, कैंची गुणा कर देंगे तो पी बराबर दो, ये हो जाएगा बी नंबर करेक्ट आंसर। बात क्लियर आप सभी को। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
रेखाएं परस्पर समांतर हो, ये भी सेम ऐसे ही, समांतर में भी ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two does not equal C one बटे सी टू होता है। अब ए वन कितना हो गया तीन, ए टू कितना हो गया दो, बी वन कितना हो गया टू पी, टू पी हो जाएगा, और बी टू कितना हो जाएगा पाँच, ठीक है, और ये पाँच थी पंद्रह, इस तरफ जाएगा चार बराबर पी, पंद्रह बटे चार, ये रहा ए नंबर करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन ये रहा, दो अंकों की एक संख्या में अंकों का योग, और कोई आखिरी है, तो मान लेते सेम वैसे ही, माना दहाई का अंक बराबर x, इकाई का अंक बराबर y, तो संख्या बराबर कितना हो जाएगा दस एक्स प्लस का y। कह रहा है दो अंकों की एक संख्या में अंकों का योग बारह, अंकों का योग कितना है, अंकों का योग बराबर है बारह, यानी x plus Y बराबर बारह, इक्वेशन फर्स्ट। अंकों का स्थान बदल देने पर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से अठारह अधिक हो जाती है, ठीक है, ये क्या हो गई सेकंड कंडीशन, और ये क्या थी फर्स्ट कंडीशन। अंकों का स्थान बदल देने पर, यानी दस वाई प्लस का एक्स, अंकों का स्थान बदल देने पर प्राप्त संख्या दी गई संख्या से अठारह अधिक है। जो प्राप्त संख्या है, दी गई संख्या दस एक्स प्लस वाई है, कितना अधिक है अठारह अधिक है, तो दस वाई प्लस का एक्स माइनस का दस एक्स माइनस का वाई बराबर अट्ठारह। अब दस वाई में से एक वाई गया नौ वाई, दस एक्स में से एक गया नौ एक्स बराबर अट्ठारह, नौ कॉमन ले लेंगे, वाई माइनस एक्स बराबर अट्ठारह, नौ दूनी अट्ठारह, तो वाई माइनस एक्स बराबर दो, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करते हैं, equation first plus equation second कर देते हैं, तो x plus Y बराबर कितना है बारह, और y minus x बराबर है दो, तो ये दोनों कट जाएंगे, टू वाई बराबर चौदह, दो से भाग दे देंगे, y बराबर सात। जब y का मान सात आ गया तो x plus सात बराबर बारह, x बराबर बारह माइनस सात, x बराबर बचेगा पाँच। संख्या कितनी हो जाएगी दस एक्स प्लस का y, दस गुणे पाँच सत्तावन, ठीक है, ये करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक आप सभी को क्लियर। तो अच्छी लगी हो वीडियो तो कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर करना और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। मिलते हैं अब अगले चैप्टर के साथ में, तब तक के लिए सभी बच्चों को bye bye, take care and good luck बच्चों।